आज हम बातचीत करेंगे अच्छा स्कूल नाम की किताब पर। अच्छा स्कूल किताब जॉन हॉल्ट ने लिखी है और ये किताब एक छोटे से स्कूल की कहानी बताती है। और वो छोटा सा स्कूल डेनमार्क में चलता था। अभी चलता है या नहीं चलता है इसका हमें नहीं पता है, लेकिन किसी वक्त चलता था। और जॉन हॉल्ट जिन्होंने किताब लिखी है उस स्कूल के बारे में, उन्होंने उसी स्कूल पर एक फ़िल्म भी बनवाई थी जिसे पेगी ह्यूज़ ने बनाया था। और उस फ़िल्म को हम चाहें तो यूट्यूब पर देख सकते हैं, जिस फ़िल्म का नाम है we have to call it school, यानी हमें इसे स्कूल कहना पड़ता है। तो ये जो किताब है अच्छा स्कूल नाम की, इस किताब के नाम से ऐसा लगता है कि ये एक स्कूल के बारे में बात करेगी, जो कि है भी। लेकिन स्कूल का नाम सुनते ही हमारे मन में कुछ चीज़ें आती है कि जैसे स्कूल में कुछ कक्षाएँ होंगी, स्कूल का कोई शैक्षिक कार्यक्रम होगा, स्कूल का पाठ्यक्रम होगा, स्कूल में परीक्षाएँ होंगी, स्कूल में रिपोर्टें लिखी जाती होंगी, स्कूल में नंबर दिए जाते होंगे। इस तरह की कल्पनाएँ हमारे दिमाग में आती है क्योंकि हम चारों तरफ स्कूल में ऐसा होता हुआ देखते हैं। तो ये अच्छा स्कूल है तो स्कूल, लेकिन इसमें कक्षा जैसा कुछ है नहीं और ना ही इसका कोई तयशुदा शैक्षिक कार्यक्रम है। अब इसी तरह इसका कोई तयशुदा पाठ्यक्रम भी नहीं है। तो जब इसमें कक्षा नहीं है तो कक्षा न होने की वजह से इसमें परीक्षाएँ भी नहीं होती, क्योंकि जब कक्षा होती है तब हम परीक्षा लेते हैं ताकि हम ये तय कर सकें कि बच्चे जो हैं इस साल इस कक्षा में पढ़ते हैं, अगले साल अगली कक्षा में चले गए। तो चूँकि इस स्कूल में कोई कक्षा है ही नहीं तो इन्हें परीक्षा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और जब ये परीक्षा नहीं लेते तो इस स्कूल में नंबर और ग्रेड देने का कोई सिस्टम नहीं है। इसी तरह इस स्कूल में कोई तयशुदा विषय नहीं है, कोई तयशुदा पाठ्यक्रम नहीं है कि जिसमें कोई कालांश भी नहीं है। तो इस स्कूल में घंटी भी नहीं है कि ये ऐसा स्कूल नहीं है जहाँ पर रोज़ हर आधे घंटे में 40 मिनट में एक घंटी बजती हो और ये बताती हो कि हमारा कालांश शुरू हुआ है या ख़त्म हो गया। अच्छा, ऐसी इसी तरह इस स्कूल में बच्चों पर पढ़ने का कोई दबाव नहीं है। ये बच्चों से ना तो कहा जाता है कि आप इस चीज़ को पढ़िए, ना उन पर दबाव बनाया जाता है कि क्या आप ये करना चाहते हैं, क्या आप वो करना चाहते हैं। तो फिर मुश्किल ये होती है इस, कि इस स्कूल में होता क्या है। तो ऐसा इस स्कूल को समझने के लिए मैं ऐसा करूँगा, इस स्कूल के कुछ वर्णन के कुछ दृश्य आपके सामने रखूँगा। पहले मैंने कोशिश की थी कि मैं कुछ वीडियो के टुकड़े आपके सामने रखूं, लेकिन वो फेसबुक पर मुमकिन नहीं हो पाया तो इसलिए मैं वीडियो के टुकड़े रखने के बजाय इस स्कूल के कुछ दृश्य आपको बताऊँगा। मैं शब्दों में दृश्यों को बताने की कोशिश करूँगा। जैसे इस स्कूल की शुरुआत जब होती है तो शुरुआत में ये बात तो है कि समय तय है कि इस समय इस स्कूल में बच्चे आते हैं और फिर शुरू में सब बच्चे इस स्कूल में स्कूल की सफाई का काम करते हैं। जब बच्चे सफाई करते हैं तो सभी बच्चे उस सफाई को बड़े मज़े से करते हुए नज़र आते हैं। अगर आप वीडियो देखें तो आपको लगेगा कि बच्चे सफाई के साथ साथ नृत्य भी कर रहे हैं, सफाई का मज़ा ले रहे हैं, पानी को मज़े से उछाल रहे हैं, फर्श को बड़े मज़े से साफ कर रहे हैं और सभी बच्चे अलग अलग कामों में लगे हुए हैं। नमस्ते अनुपमा जी, नमस्ते महेश। तो शुरुआत सफाई से करते हैं। उसके बाद इस स्कूल की बिल्डिंग जो है वो बिल्डिंग कोई पारंपरिक स्कूल जैसे नहीं है। इस स्कूल को जो बिल्डिंग है वो कोई पुराना कोई इंडस्ट्री चलती थी, उसकी बिल्डिंग खाली थी, उस जगह पर यह स्कूल चलता है। और इन इस स्कूल को चलाने वालों को वहाँ पर कुछ पुराने काफ़ी सारे मतलब कार्टून या अपन कह सकते हैं क्रेट मिल गए थे, जिस क्रेट का या कार्टून का इस्तेमाल ये उस स्कूल का नक्शा बनाने में करते हैं कि उस स्कूल कार्टून की मदद से ये कमरे के कमरे उस ज, खाली जगह है बहुत बड़ी सी, उस खाली जगह को कमरों में बांट देते हैं, उन कमरों का आकार बदलते रहते हैं। तो इस स्कूल में एक काम जो होता है साल में एक बार या कई बार कि स्कूल का नक्शा बनाना, कि सब जने मिलके, शिक्षक और बच्चे मिलके इस स्कूल का नक्शे को दोबारा तय करते हैं कि कहाँ पढ़ने का कमरा रहेगा, कहाँ लाइब्रेरी रहेगी, कहाँ लकड़ी के काम की जगह रहेगी, या कहाँ बैठकर किताबें पढ़ने की जगह रहेगी, या कहाँ पर कुछ वेल्डिंग का काम करने की जगह रहेगी जगह रहेगी। तो ये सब मिलकर तय करते हैं। इसके लिए इनकी स्कूल की मीटिंग होती है जिसमें अध्यापक और बच्चे मिल के बातचीत करते हैं। अच्छा, इस स्कूल में, ये स्कूल बहुत बड़ा नहीं है। इस स्कूल में छः अध्यापक और करीब अस्सी पचासी के करीब बच्चे हैं और बच्चों की उम्र है छः से लेके चौदह वर्ष तक की। तो वो सब मिलकर मीटिंग में तय करते हैं कि कौन व्यक्ति क्या करेगा और उसका नक्शा क्या बनेगा, और रोज सवेरे उसकी सफाई का काम भी करते हैं। सफाई के बाद जो एक नियमित एक्टिविटी है, नमस्ते सुषमा जी, नमस्ते पद्मजा, मैंने अभी बात शुरू ही की है स्कूल के बारे में। तो स्कूल का पहला जो काम है सफाई, और उसके बाद है कि वहाँ पर संगीत की कक्षा होती है जिसमें संगीत और नृत्य दोनों किए जाते हैं। लेकिन इस स्कूल में संगीत और नृत्य उस तरह से नहीं होते जैसे कि और स्कूलों में होते हैं। इसमें शिक्षक या बच्चे किसी भी इंस्ट्रूमेंट पर या किसी भी वाद्य पर ताल देना शुरू करते हैं और बच्चे और शिक्षक अपने शरीर को अपने मनचाहे ढंग से हिलाना डुलाना शुरू करते हैं और धीरे धीरे कोई ताल बनती है जिस पर सभी जने या कुछ बच्चे नाचने लगते हैं और ये तालें बदलती रहती है। इसी तरह उसी संगीत के साथ साथ कई बार ये कसरत के काम भी करते हैं, बहुत सारे खेल करते हैं कि जैसे कुछ बच्चे खड़े हैं और कुछ बच्चे उनकी टांगों के बीच से लेट कर निकल रहे हैं, एक दूसरे की टांगों को पकड़े हुए। तो सुबह की शुरुआत कोई उपदेश देकर या किसी सामान्य ज्ञान की प्रश्नावली को लेकर नहीं होती या किसी को डांटने को लेकर नहीं होती या ना ही हाजिरी को लेकर होती है। सुबह की शुरुआत सभी बच्चे और बड़े अपनी पूरी ऊर्जा से शरीर को हिलाते डुलाते एक लय में, रिदम में नाचते हुए या गाते हुए करते हैं। इसके बाद जो हाजिरी हमारे यहाँ पाई जाती है आमतौर पर, उस हाजिरी का यहाँ कोई उस तरह से इस्तेमाल नहीं किया जाता जैसे कि हमारे स्कूलों में हाजिरी का इस्तेमाल डंडे की तरह या अनुशासन की तरह किया जाता है कि जो हाजिर नहीं है या जो देर से आया है उन्हें सजा के तौर पर उस हाजिरी का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ हाजिरी की परंपरा इस तरह की है कि शिक्षक आमतौर पर हाजिरी नहीं लेते, लेकिन गिन लेते हैं कि सभी बच्चे आए या नहीं आए, और यदि कुछ बच्चे नहीं आए हैं तो एक आध दिन इंतजार करते हैं। वैसे सभी बच्चे आसपास ही रहते हैं तो कोई न कोई बता देता है कि जो बच्चा नहीं आया उसकी वजह क्या है, और फिर जब वो बच्चा आता है दो तीन दिन बाद तो वो अपने किस्से सुनाता है कि मैं कहाँ गया था और क्या किया था। तो इस तरह से देखें तो वहाँ पर हाजिरी का इस्तेमाल भी डराने के बजाय हाजिरी का इस्तेमाल इस बात के लिए किया जाता है कि बच्चे सुरक्षित हैं, आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं। हाजिरी के बाद जो उस स्कूल में बात करें तो हम देख सकते हैं कि उस स्कूल में जो सिखाने का मामला है, उस सिखाने में जो स्कूल के शिक्षक हैं और जो अभिभावक हैं, वो रोज एक रोज या कई बार मीटिंग करते हैं शाम को, तो मिलकर बात करते हैं कि स्कूलों में काम कैसा चल रहा है और उस काम में और क्या किया जाना है। स्कूल को चलाने वाले छह अध्यापकों का समूह है और वो आपस में मिलकर उनका कहना ये कि हम इस स्कूल में मुख्यतः दो चीज़ें करते हैं। पहला, खूब सारा काम करते हैं और दूसरा, खूब सारी बातें करते हैं। तो काम, अब सवाल ये काम जो करते हैं वो काम चुनता कौन है? आम स्कूलों में उन काम का चुनाव शिक्षक करते हैं। इस स्कूल में वहाँ पर होने वाले कामों का चुनाव शिक्षक भी करते हैं, बच्चे भी करते हैं। और कई बार ऐसा होता है बच्चे जिस काम को चुनते हैं उस काम में शिक्षक शामिल हो जाते हैं और वो काम कई दिनों तक चलता है। जैसे एक बार वहाँ पर कुछ बच्चों को मछली पालने का शौक लगा तो उन्होंने खूब मछली पाली, उन मछलियों के अंडे, मछलियों ने अंडे दिए, मछलियाँ बड़ी हुई तो उन्होंने देखभाल भी की। ऐसे एक बार वहाँ पर उनको मछलियों को एक्वेरियम बनाने का शौक लगा तो उन्होंने बच्चों ने एक्वेरियम बनाए। एक्वेरियम के लिए ऑक्सीजन की व्यवस्था कैसे करें वो किया। एक्वेरियम को में खाना कैसे खिलाएँ मछलियों को, मछलियों को लगातार एक्वेरियम सुरक्षित कैसे रखें। ऐसे ही और तरह के काम भी हैं। अच्छा, सुनने से ऐसा लगता है कि एक तो ये कि कुछ काम बच्चे शुरू करते हैं और उसमें सब शामिल होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है शिक्षक भी उसमें बिना काम के बिना योजना के आ जाते हैं। शिक्षक की भी अपनी योजनाएँ होती है और उस हिसाब से काम करते हैं। अच्छा, अभी तक सुन के लग रहा होगा कि उस स्कूल में कोई सामान नहीं है, तो लेखक कहते हैं कि सामान वहाँ बहुत दिखता नहीं है, लेकिन जब ज़रूरत होती है तब सामान मिल जाता है। और अगर आप इसका वीडियो देखें तो आपको साफ-साफ दिखता है स्कूल में अलग अलग जगहों पर बहुत सारा सामान पड़ा है। जैसे एक कोना है जहाँ वेल्डिंग का सामान पड़ा हुआ है, एक कोना और मेज है जहाँ पर कारपेंटरी का सामान पड़ा हुआ है, एक कोना है जो किचन है, एक कोना है जहाँ किताबें रखी हुई है, और एक पूरा खाली जगह है जहाँ पर वो सवेरे सवेरे कसरत करते हैं या स्कूल की सामूहिक मीटिंगें करते हैं। हाँ, महेश कह रहे हैं कि ये कुछ कुछ दिगंतर टाइप का स्कूल लग रहा है, तो महेश की बात तो सही है कि दिगंतर टाइप का स्कूल है, लेकिन ये दिगंतर से काफ़ी अलग भी है, क्योंकि इस स्कूल में यह भी होता है कि आपको इस साल जो पैसा है वो पैसा किस काम में खर्च होगा वो शिक्षक बच्चे मिलके तय करते हैं। जैसे कई बार शिक्षक बच्चे मिलके योजना बनाते हैं कि हम इस साल हमारे पास इतना पैसा है तो हम इतनी यात्राएँ करेंगे, और फिर वो शिक्षक और बच्चे मिलके आसपास की यात्राएँ करते हैं। मतलब लेखक बताते हैं कि एक आध बार तो वो डेनमार्क एक छोटा सा देश है, तो वो यात्रा करके डेनमार्क के दूसरे देश में भी चले गए थे, और डेनमार्क में कई बार यात्रा करके वो जंगलों में या नदियों के पास या और जगह घूमते रहते हैं। तो कि योजना, अभी बात करें योजना भी कई बार मतलब कितना पैसा कहाँ पर खर्च होगा ये योजना भी मिलकर बनाते हैं शिक्षक और बच्चे मिलकर। अच्छा, अब ये कि फिर पढ़ने का काम कब होता है, तो अगर हम इसकी फिल्म देखें तो हम उसमें दृश्य देख सकते हैं कि जब एक व्यक्ति, दो व्यक्ति या एक व्यक्ति दो चार बच्चों को या एक व्यक्ति एक व्यक्ति बच्चे के साथ बैठ के पढ़ा रहा है, तो शिक्षक ध्यान रखते हैं कि कौन बच्चा पढ़ने में कहाँ पर है, उसको क्या मदद चाहिए। बच्चे अपना आप भी पढ़ते हैं, बच्चे अपने साथी के साथ भी पढ़ते हैं, बच्चे अध्यापक के साथ भी पढ़ते हैं। अच्छा, बातचीत जो कि स्कूल का एक मुख्य काम है, वो बातचीत यहाँ के शिक्षक कहते हैं कि चलती रहती है, लेकिन वो बातचीत काम के साथ चलती है। और यहाँ शिक्षक ये मानते हैं कि काम के साथ साथ जो बातचीत है वो बातचीत ज़्यादा सार्थक होती है। उस बातचीत में कुछ बच्चे आते हैं, उस काम के साथ बातचीत में जुड़ते हैं, जिनकी उस काम में और बातचीत में रुचि रहती है वो वहाँ रुकते हैं, कुछ बच्चे चले जाते हैं, और जो वहाँ काम कर रहा है उस काम को करता रहता है।
और अच्छा, अब जो देखें तो इस तरह के यहाँ पर जो किताब है और फिल्म है उसमें देखें तो हमें तीन चार काम दिखाई देते हैं जो कि लेखक ने देखे और फिल्म में दिखाए गए हैं। जैसे एक काम है वेल्डिंग का, कि वहाँ पर वेल्डिंग के औजार हैं और एक शिक्षक है जो वेल्डिंग का काम जानता है। <clears throat> तो वो उस <clears throat> औजार की मदद से शिक्षक भी वेल्डिंग का काम करता है और शिक्षक के साथ भी बच्चे वेल्डिंग का काम करते हैं। और कई बच्चों को बड़ा मजा आता है कि लोहे को मशीन से गर्म करना और फिर उसको जोर से पीटना और फिर देखना कि इससे क्या बनता है। जैसे कील बनाना हमें लगता है बड़ा आसान सा है, लेकिन लोहे को गर्म करके कील बनाना आसान काम नहीं है। जिस लेखक ने हॉल्ट ने किताब लिखी, उन्होंने खुद कोशिश करके देखा कि क्या उनसे कील बनती है, तो पता चला कि उनसे कील बड़ी मेहनत के बाद भी ठीक से नहीं बन पा रही है। लेकिन वेल्डिंग के काम के साथ एक रोचक किस्से का वर्णन भी लेखक करते हैं कि वेल्डिंग का काम सिर्फ वेल्डिंग का काम नहीं है। वो पहली बार जब जाते हैं, वो पहली बार जब जाते हैं तो देखते हैं कि एक बच्चा हर बार जब उसको वेल्डिंग करता है तो हर बार जब लोहे की हथौड़ी से चोट मार, चोट मारता है तो बहुत जोर से चीखता है, जिससे सब जने डर जाते हैं, लेखक भी डर जाता है, जॉन हॉल्ट भी, लेकिन कोई उसको कुछ कहता नहीं। लेकिन वही हॉल्ट जब एक साल बाद जाते हैं तब हॉल्ट देखते हैं वही बच्चा बड़ा खुशमिजाज है, जो कि एक साल पहले बहुत आक्रामक था और बड़े अच्छे तरीके से वेल्डिंग का काम करता है। विनीत पूछ रहे हैं कि क्या स्कूल का पैसा कहाँ से आता है, क्या ये बच्चों की फीस है या कुछ ऑनरेरियम है? तो ये डेनमार्क में चलता है, वहाँ पर एक खास तरह का कानून है। उस कानून में ये है कि अगर कुछ व्यक्ति मिलके, एक तो पहली बात यह कि उस कानून में अनिवार्य है कि सभी व्यक्ति अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगे और अनिवार्यतः भेजेंगे। उसी कानून में एक गुंजाइश यह है कि यदि कुछ व्यक्ति मिलके एक साल एक स्कूल चला लेते हैं तो अगले साल से उस स्कूल के खर्चे का पिचासी परसेंट पैसा सरकार देती है। तो ये स्कूल भी उसी से चलता है। हमें लगता है कि पंद्रह परसेंट जो बचा हुआ पैसा है वो माँ बाप के लिए बहुत आसान होता होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि डेनमार्क में बहुत अमीरी नहीं है तो बहुत गरीबी भी नहीं है। तो जो माता पिता हैं उनके लिए पंद्रह परसेंट जुटाना भी काफ़ी होता है और पहले साल पूरा पैसा जुटाना उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है। तो अच्छा, दूसरा, ऐसे स्कूल डेनमार्क में बहुत कम है, मतलब करीब तीस चालीस स्कूल हैं, उनमें से ये एक स्कूल है जो खास तरह का है। और स्कूल हैं वो भी लिटिल स्कूल हैं या छोटे स्कूल हैं, इसका अंग्रेजी में नाम न्यू लिटिल स्कूल है। और भी छोटे स्कूल हैं, लेकिन सभी स्कूल इस तरह के हैं ऐसा नहीं है।
चलिए फिर से स्कूल में लौट के आता हूँ कि इस स्कूल में जो बहुत सारा काम मिलकर करते हैं तो जैसे दिन का खाना है, वो खाना भी सब जने मिलकर खाते हैं। अध्यापक भी, बच्चे भी, और कई बार वो खाना मिलकर भी बनाते हैं। उनके लिए मिलकर खाना बनाना एक पूरे समारोह जैसा होता है, जिसमें छोटे से लेकर बड़े बच्चे और अध्यापक सभी अपना अपना काम चुनकर कर रहे हैं। अच्छा इसी तरह उनमें चूँकि उस जगह के आसपास एक खुला जंगल है और पास में ही खुली जगह काफ़ी है तो बच्चे ने एक बार ऐसा भी किया उस स्कूल में कि बच्चों ने तय किया कि हम अपने पास में एक झोंपड़ी बनाएँगे और झोंपड़ी में कुछ समय रहेंगे। तो पूरा काम और पूरी योजना बच्चों ने बनाई और फिर उस, उन्होंने बाँस चुने, बांसों को काटा, बांसों को बांधा और उसकी बहुत व्यवस्थित ढंग से झोपड़ी बनाई। जैसे पहले मैंने बात की कि मछली पालने का काम बच्चों ने तय किया, उसको किया, झोपड़ी बनाई, बच्चों ने बनाई और उसमें अध्यापकों ने कुछ मदद की, लेकिन योजना बच्चों ने बनाई। ऐसे ही बहुत सारे काम जो बच्चे किसी वक्त पसंद करते हैं और चुनते हैं, उसको मिलके करते हैं। इसमें एक हिस्सा जो कई जगह आता है कि भाई उसमें नैतिकता को लेकर इनका क्या नज़रिया है। तो इसमें एक छोटा सा किस्सा है जो नैतिकता के बारे में इनके नज़रिए को बताता है। तो मैं उस किस्से को पढ़ के सुनाता हूँ। अमित पूछ रहे हैं कि क्या स्कूल सरकार के अधीन होता है? हाँ, ये स्कूल सरकार की योजना के तहत ही है, क्योंकि सरकार का कानून है जिसके तहत वहाँ के नागरिक अपने बच्चों के लिए स्कूल चला सकते हैं। पहले साल खुद चलाएँगे, अगले साल उनको पंद्रह परसेंट पैसा खुद खर्च खर्च करना पड़ेगा। चलिए मैं इसका नैतिकता को लेकर इस स्कूल का क्या नज़रिया है उसको समझने के लिए किस्सा पढ़ता हूँ किताब में से। ये किताब है बहुत छोटी सी, जो हमें नेट पर भी मिल सकती है, जिसका नाम है अच्छा स्कूल। एक छोटा सा लड़का जो स्कूल में नया था, बहुत ही आक्रामक और गुस्सैल था। वह उस छोटे से ग्रुप में से था जिसे बच्चे स्वयं ही आतंकवादी के नाम से पुकारते थे। यानी ये आतंकवादी शिक्षक नहीं कह रहे हैं, बच्चे खुद कह रहे हैं उसको। एक बार वह एक गत्ते के डिब्बे को डंडे से मारकर खेल रहा था। उसने एक दस वर्ष की लड़की की आँख में बहुत ज़ोर से मार दिया और अपनी करतूत को बिना देखे भाग गया। लड़की अपना हाथ आँख पर रखकर दर्द से दोहरी हो गई। दूसरे बच्चों ने और शिक्षक ने भी यह देखा। उसके पास के लोगों ने उससे पूछा, वह ठीक तो है ना? और उसे सांत्वना और सा, और सहानुभूति दी। बस और कुछ नहीं हुआ। अन्य किसी भी स्कूल में ऐसा कुछ हुआ होता तो उस लड़की ने शोर मचा दिया होता।
और शिक्षक से शिकायत की होती। उस छोटे बच्चे को खींच कर लाया जाता, उससे माफ़ी मंगवाई जाती और उसे सजा दी जाती। लेकिन यहाँ बड़ों ने, बच्चों ने और उस लड़की ने भी यही सोचा कि उस उत्पाती बच्चे ने जानबूझकर नहीं मारा, उसे सजा क्यों दी जाए, क्यों उसे शर्मिंदा किया जाए, उसे क्यों अधिक और प्रबलता से यह एहसास कराया जाए कि वह किसी लायक नहीं है, जबकि उसके मन में घर की हुई इसी भावना ने उससे यह हरकत करवाई। इसके स्थान पर उसे यह महसूस करने में सहायता क्यों न की जाए कि यहाँ उसे दंडित करने के बारे में डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस तरह से इसी स्कूल में आतंकवादियों को सभ्य बनाया जाता है, न कि भाषण से और सजा से। वयस्क लोग बच्चों के साथ सहनशील और क्षमाशील होते हैं और उन पर विश्वास करते हैं। समय के साथ बच्चे एक दूसरे के साथ भी ऐसे ही बन जाते हैं। ऐसा भी नहीं है कि अगर कोई किसी बच्चे का खाना खा ले या कोई उसकी चीज छीन ले तो वे चिल्लाते नहीं हैं। वे भी एक दूसरे से नाराज होते हैं, लेकिन अन्य स्कूलों की तरह न तो वो एक दूसरे के बारे में बातें बताते हैं, न ही शिक्षक से शिकायत करते हैं और न ही ज्यादा समय तक दुर्भावना या नाराजगी रखते हैं। पुष्पेंद्र कह रहे हैं कि मैंने वेल्डिंग के काम का जिक्र बार-बार किया है, तो उस स्कूल में वेल्डिंग का काम होने की कोई खास वजह है क्या? अ, मुझे नहीं पता कि कोई खास वजह है क्या, लेकिन वेल्डिंग का काम मुझे इसलिए आकर्षक लगा कि उस वेल्डिंग के जरिए उस बच्चे में जो आक्रामकता थी, वो आक्रामकता, अ, साल डेढ़ साल के दौरान धीरे-धीरे, अ, एक, अ, खत्म हो गई और बच्चा एक सहृदय सहयोगी बच्चा बन गया। इसलिए मुझे लगता है का-, उसका जिक्र मैंने किया। दूसरा, मुझे लगता है उस स्कूल में जो शिक्षक हैं वो भी वेल्डिंग का काम जानते हैं, इसीलिए उन्होंने, अ, उस वेल्डिंग के काम को वहाँ होने दिया, क्योंकि वेल्डिंग के काम में आग, बहुत तेज आग लगती है तो संभालना पड़ता है, तो कोई ना कोई व्यक्ति चाहिए जो संभालता हो। रामेश्वर जी पूछते हैं कि ये दिगंतर जयपुर की बात है क्या? तो रामेश्वर जी, ये दिगंतर जयपुर नहीं, मैं डेनमार्क के एक छोटे से स्कूल की बात कर रहा हूँ। उसकी कुछ बातें हम, अ, दिगंतर स्कूल में देख सकते हैं, लेकिन, अ, वो पूरा दिगंतर जैसा है ऐसा नहीं है, वो अलग तरह का स्कूल है। चलिए, तो ये कुछ खाका मैंने बताने की कोशिश की। तो अब एक सवाल ये उठता है कि जो इस तरह का स्कूल है, इस स्कूल में जो अध्यापक हैं वो कैसे हैं? तो, अ, अच्छा, इसमें उससे पहले एक चीज़ और मैं कह दूं कि, अ, जो स्कूल है उसमें जब बड़े जब काम कर रहे होते हैं और बच्चे जब काम कर रहे होते हैं, तो फिल्म अगर आप देखेंगे आपको बहुत सारा शोर होता हुआ दिखेगा। तो कोई भी दूसरे को यह नहीं कहता कि आप ये इतना शोर क्यों कर रहे हैं। वो शोर में बातचीत करते हैं, उस शोर में काम करते हैं। और जब बड़े बातचीत कर रहे हैं और बच्चे आके उसमें बीच में शामिल होते हैं, चाहे बड़े बच्चे हों अध्यापक हों, तो वो उसको एक, अ, व्यवधान की तरह नहीं मानते और ये नहीं कहते हम काम में लगे, जबकि उसको भी काम में शामिल कर देते हैं। चलिए मैं फिर लौटता हूँ कि इस स्कूल के अध्यापक कैसे हैं। तो रोचक बात यह है कि इस स्कूल के अध्यापक की कुछ खास बातें हैं। तो लेखक कहते हैं कि आमतौर पर आजकल स्कूलों में और खासतौर से वैकल्पिक स्कूलों में यह होता है कि ऐसे व्यक्ति अध्यापक बनते हैं जिनको और कोई काम नहीं मिलता। लेकिन इस स्कूल के अध्यापक ऐसे नहीं, वो कई तरह के काम करना जानते हैं। तो वो कहते हैं कि उन अध्यापकों को पढ़ाने के अलावा भी बहुत से काम आते हैं। जैसे एक अध्यापक है तो वो इंजीनियर रहा हुआ है पहले, उसने बस कंडक्टरी की हुई है। एक अध्यापक है, उसने नर्सिंग का काम किया हुआ है। एक और अध्यापक है, उसने कहीं और पढ़ाया हुआ है। तो इस स्कूल के अध्यापक पढ़ाने के अलावा और बहुत से कामों में काबिल हैं। और हॉल्ट हमें याद भी दिलाते हैं कि इस जो छोटे बच्चे हैं वो बड़ों की कद्र इसलिए नहीं करते कि वो पढ़ा देते हैं, वो बड़ों की कद्र इसलिए करते हैं कि वो वो किसी न किसी काम में माहिर हैं और बच्चों को माहिर लोग पसंद होते हैं ताकि उनके साथ रह के काम किया जा सके और काम को करके सीखा जा सके। और वैसे भी इस स्कूल को चलाने वाले मानते हैं कि हमारा स्कूल काम करने की जगह शिक्षा देने के नहीं है, इसलिए उस स्कूल में बहुत सारे काम होते हैं। और ये बात पहले भी मैं कर चुका हूँ कि उन कामों की शुरुआत कोई भी कर सकता है, बच्चे भी कर सकते हैं, अध्यापक भी कर सकते हैं। फिर दूसरी खासियत अध्यापकों की यह है कि वे ज़िंदगी से कटे हुए नहीं है और ज़िंदगी से दुखी नहीं है। मतलब लेखक जिक्र करते हैं कि उन सब अध्यापकों को अपने काम से, ज़िंदगी से, अपने देश से बहुत प्यार है। वो ये समझते हैं हमारे देश में कई चीज़ें ठीक नहीं है, लेकिन कई चीज़ें ठीक है और जो चीज़ें ठीक नहीं है उन पर हम सोच सकते हैं और उन पर काम कर सकते हैं। और तीसरी खूबी अध्यापकों की लेखक ये बताते हैं कि वो अध्यापक खुले और सच्चे हैं, कि वो बच्चों के साथ सभी चीज़ों पर बात करते हैं और बच्चों से खुलकर बात करते हैं। जो चीज़ नहीं जानते उसके लिए मना कर देते हैं, हम इसको नहीं जानते, झूठ नहीं बोलते कि हम या दिखावा नहीं करते कि हम जानते हैं। दूसरा अध्यापकों की खूबी यह है कि वे विवादास्पद विषयों पर भी बात करने से कतराते नहीं हैं, जबकि ज़्यादातर स्कूलों में कोई भी विवाद का विषय हो तो उस पर बात करने से शिक्षक, स्कूल सभी कतराते हैं और बचते हैं और चाहते हैं कि उस पर बात नहीं की जाए। जबकि इस स्कूल अध्यापक सभी चीज़ों पर बात करने के लिए खुले रहते हैं, ना उनको जो चीज़ नहीं आती है उसको स्वीकार कर लेते हैं और जो आती है उस पर बात करते हैं। तो उससे बच्चे भी समझते हैं कि हर बड़ा व्यक्ति हर चीज़ जानता हो ये ज़रूरी नहीं है। अच्छा, अब ये स्कूल के बारे में थोड़ी बात मैं कर चुका कि ये स्कूल डेनमार्क में है और स्कूल की वित्त की बात भी मैं कर चुका। अब मैं थोड़ा सा इस पर बात करता हूँ कि इस स्कूल को चलाने के पीछे जिन्होंने चलाया उनकी कुछ बुनियादी मान्यताएं क्या है।
तो ये इस स्कूल को चलाने में जो ग्रुप है वो कहते हैं कि हमारा इनका चलाने वालों का मानना यह है कि भाई किसी भी काम को करके सीखा जाता है तो स्कूल मूलतः काम करने की जगह होनी चाहिए, न कि स्कूल सिर्फ पढ़ाने की जगह होनी चाहिए। और ये काम में सब चीज़ों को शामिल करते हैं। अच्छा, कुछ इसके नियम हैं जो कि बहुत सामान्य से किसी समाज में जीने के नियम हैं कि जैसे एक दूसरे को मारना नहीं है, दूसरों की संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाना है, या किसी को परेशान नहीं करना है। इसके अलावा बच्चे उस स्कूल में जो चाहें, जिसको ठीक समझें, जितने समय जो चीज़ करें, कर सकते हैं। और शिक्षक की भूमिका यह होती है कि वह उनकी मदद करते हैं, उनकी ध्यान रखते हैं, उनके लिए गतिविधियाँ सोचते हैं, उनके लिए सामग्री, औजार आदि उपलब्ध कराते हैं और जितनी उनकी सामर्थ्य होती है, काबिलियत होती है, वो उस काम में बच्चों की मदद करते हैं। और शिक्षक हमेशा वहाँ मौजूद रहते हैं ताकि बच्चे जब भी कोई उन्हें अपनी बनाई चीज़ दिखाना चाहें, कोई सवाल पूछना चाहें, कोई मदद लेना चाहें, तो वे उनकी मदद कर सकें। लेकिन शिक्षक यह नहीं करते कि बच्चों को हिंट दें, संकेत दें कि तुम ये करो, तुम वो करो। शिक्षक बच्चों को डराते नहीं हैं, बच्चों को लालच नहीं देते और ना ही झूठ बोलते हैं। अच्छा, एक और रोचक बात यह है कि ये सुन के ये लग सकता है कि क्या इस स्कूल के बच्चे जब बड़े होते हैं, इससे बाहर निकलते हैं, तो ज़िंदगी में उनका क्या होता है। तो लेखक कहता है कि अब ये इस स्कूल के सभी बच्चे जो हैं वो आगे बढ़कर कहीं न कहीं काम कर रहे हैं और जो दुनिया की कसौटियां हैं उस पर एक तरह से कामयाब हैं। और ये उन अर्थ, उन शर्तों पर भी एक सफल स्कूल है। लेखक बताते हैं कि डेनमार्क में करीब पाँच परसेंट लोग बड़े होकर प्रोफेशनल ट्रेनिंग लेते हैं, लेकिन इस स्कूल के करीब करीब सभी बच्चों ने ऐसे स्कूल में एडमिशन लिया है जो कि बहुत मुश्किल माना जाता है और वहाँ पर उनको प्रोफेशनल ट्रेनिंग ली है। तो ये कहते हैं कि बावजूद पूरी आज़ादी के, बावजूद बिना पाठ्यक्रम के, बावजूद बिना मारे धम मारे डराए धमकाए और बच्चों के रुचि के कामों पर फोकस करके काम करने के, इस स्कूल के बच्चे ज़िंदगी में सफल हुए हैं। तो इसलिए भी ये स्कूल चलता रहा है। अच्छा, आखिर में लेखक कहते हैं कि ये जो मैं स्कूल के बारे में बता रहा हूँ, मैं कोई मॉडल पेश नहीं कर रहा, मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ कि ये स्कूल इस तरह का हो सकता है। लेकिन लेखक के मन में कल्पना यह है कि कितना भी अच्छा स्कूल हो, आखिर वो होता स्कूल है। तो सबसे बेहतर तो ये होना चाहिए कि हमारे समाज को स्कूल की ज़रूरत नहीं पड़े और बच्चे बड़ों के साथ रहकर काम करके सीख सकें। लेकिन जब तक वो नहीं है तब तक ये स्कूल एक बेहतर स्कूल है।
चलिए, अब इस पर कोई अच्छा स्कूल के बारे में कोई सवाल हो तो बात कर सकते हैं, और मैं पीछे सवाल देखता हूँ किसी ने कोई और सवाल पूछा है तो उस पर टिप्पणी कर सकते हैं। नरेंद्र कह रहे हैं ये लोकतांत्रिक स्कूल है। तो हाँ, नरेंद्र की बात सही है कि ये एक लोकतांत्रिक किस्म का स्कूल है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर चीज़ें शिक्षक बच्चों के साथ समूह में बैठ के बातचीत करके तय करते हैं, तो उस लिहाज से इसको लोकतांत्रिक स्कूल कह सकते हैं। और चूंकि बच्चों की रुचि के बहुत सारे काम हैं जो बच्चे खुद शुरू करते हैं, खत्म करते हैं, उस लिहाज से भी है। चलिए, इस स्कूल पर और कोई सवाल है किसी का? मैं इस स्कूल पर अपनी बात पूरी कर चुका हूं। अगर कोई और सवाल है तो बताइए। अच्छा, जैसे जो संगीत का और कसरत का जिक्र किया है, तो लेखक कहते हैं कि यहाँ के बच्चे खूब स्वस्थ और जोश से परिपूर्ण हैं, तो सुबह की सभा कई बार बहुत देर तक चलती रहती है। और जो चूंकि ये अमेरिका से तुलना करते हैं कि अमेरिका में बहुत सक्रिय बच्चों को नशीली दवाइयां देकर शांत करने की कोशिश करते हैं, तो कहते हैं यहाँ ऐसी कोई दिक्कत नजर नहीं आती उनको। चलिए, मुझे लगता है किसी का और कोई इस स्कूल के बारे में सवाल नहीं है। घनश्याम पूछ रहे हैं कि यहाँ पर आतंकवादी किस अर्थ में इस्तेमाल किया गया है। तो स्कूल में जो बच्चे हैं उनके साथ एक बच्चा है, वो बहुत ही गुस्सैल है और उनका एक छोटा सा ग्रुप है। उस ग्रुप के बच्चे खुद ही उस गुस्सैल बच्चे को आतंकवादी कहते हैं। तो कई बार मुझे लगता है ये आप बच्चे आपस में जिस तरह किसी एक खास बच्चे के किसी खास गुण के आधार पर कोई नाम रख देते हैं, तो उस तरह का नाम है जो बच्चों ने रखा हुआ है। यहाँ पर शिक्षक बच्चे को आतंकवादी नहीं कह रहे हैं, मतलब बच्चे ही अपने किसी साथी को किसी खास वजह से, क्योंकि बहुत गुस्सा करता है, इसलिए आतंकवादी कह रहे हैं। चलिए, तो इस पर मुझे, मैंने अपनी बात कह दी अच्छा स्कूल पर। शुक्रिया Jansarokarmanch को पहली बार शिक्षा पर किसी किताब पर बात करने की शुरुआत करने के लिए। तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि आगे भी और लोग शिक्षा से जुड़े किसी मुद्दे पर Jansarokarmanch में बात करेंगे। शुक्रिया दोस्तों सभी का जिन्होंने इस फेसबुक लाइव को लाइव को मेरे साथ साथ सुना।